Hi, welcome to my channel. Properties of perfect squares के सीरीज़ में पढ़ते हैं प्रॉपर्टी 5 एंड प्रॉपर्टी 6। तो प्रॉपर्टी नंबर 5 बोल रहा है कि the square of an even number, the square of an even number is always even. किसी भी even number को जब स्क्वायर करेंगे तो इवन आएगा। Property number 6, the square of an odd number is always odd. हमेशा जब किसी odd number का स्क्वायर करेंगे तो हमेशा ऑड आएगा। समझो, what is an even and odd number, ये जानते होंगे आप, यदि नहीं जानते तो बता देता हूं मैं। यदि किसी भी नंबर में 2 से डिवाइड करेंगे और रिमाइंडर 0 आएगा तो हम कहेंगे कि that is an even number. जो 2 से एग्जैक्टली कट जाए उसे कहेंगे even number, ठीक है। जब वो 2 से एग्जैक्टली ना कटे या फिर रिमाइंडर 1 आ जाए तो हम कहेंगे कि that is an odd number, ठीक है, समझ गए आप? ओके, तो हम करेंगे क्या, यहाँ समझेंगे कि square of even number is always an even number. तो हम क्या करेंगे, हम कुछ इवन नंबर्स लेंगे और उसका स्क्वायर करेंगे, देखेंगे क्या हो रहा है। समझिए, यहाँ देखिए, यदि मैं यहाँ पर स्क्वायर करता हूँ 2 का square, 2 is an even number है कि नहीं, और 2 को यदि मैं मल्टीप्लाई करूँगा 2 में तो 4 आएगा, और 4 क्या है, 4 is an even number. यदि मैं 4 लेता हूँ और 4 का स्क्वायर करता हूँ, मतलब 4 का स्क्वायर मतलब कि 4 इंटू 4 करूँगा तो 16 आएगा, और 16 भी क्या है, even number है, क्योंकि इसके एंड में 6 आ रहा है। यदि मैं 6 का स्क्वायर करूँ तो 6 इंटू 6 इक्वल टू क्या हो जाएगा, 36, जो कि एक even number है क्योंकि एंड में आ रहा है 6। ओके, यदि मैं 8 का स्क्वायर करूं तो मिलेगा 8 इंटू 8 is equal to 64, और 4 भी एंड में आ रहा है इसलिए यह क्या है, 64 भी even number है। तो अब देख रहे हैं, जब भी हम देखिए 10 का स्क्वायर करेंगे तो 10 इंटू 10 ये होगा 100, मतलब 100 भी क्या है, even number है। तो किसी भी नंबर के एंड में यदि 4 आ जाए, 6 आ जाए, या 2 आ जाए, या 0 आ जाए, ठीक है, 2 4 6 8 भी आ जाए, तो ये जो नंबर्स आते हैं यदि एंड में तो उसे बोलते हैं इवन नंबर्स, और ये सारे के सारे even number हैं। आप किसी भी नंबर को ले लो जिसके एंड में कोई इनमें से कोई भी डिजिट है, यानी कि 2 हो या 4 हो या 6 हो या 8, 0 हो या 8 हो, कोई भी डिजिट यदि होता है तो वो even number होगा। जैसे मान लो कि मैं लेता हूँ 32, और 32 को मैं 32 में मल्टीप्लाई करूँगा, मतलब कि 32 का स्क्वायर निकालूंगा तो क्या होगा, देखिए पहले पहले मैं 2 2 से मल्टीप्लाई करूंगा यहाँ पे, तो 2 2 से मल्टीप्लाई करने पे क्या आता है, ऊपर देखिए 4 आता है, तो वही तो बात कह रहे हैं, मतलब कि यदि यूनिट्स प्लेस पर even number आ ही जाएगा तो जब even number को पहले स्क्वायर करने पर मल्टीप्लाई करते ही हैं तो even number तो आएगा ही। ठीक है, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 2 2 जा 4 आएगा और 3 2 जा 6 और 3 2 जा 6, 6 6 12 हो जाएगा, 12 का 2 हो जाएगा, 1 कैरी ओवर, 3 3 जा 9 और 1 10। तो 1024 क्या है, even number तो है ना, क्योंकि 4 even number है। इसीलिए यूनिट्स प्लेस पर यदि even number होते हैं और उनको मल्टीप्लाई करते हैं तो यूनिट्स प्लेस पर हमेशा even number ही आएगा। ठीक है, जैसे मान लो कि मैं लेता हूँ 102 और 102 का स्क्वायर निकालता हूँ, तो 102 का स्क्वायर निकालने का मतलब ये हुआ कि 102 को मल्टीप्लाई करूँगा मैं 102 में। जब मल्टीप्लाई करूँगा तो पहले पहले इस 2 में 2 से मल्टीप्लाई होगा ना, इस 2 में इस 2 से मल्टीप्लाई होगा, है कि नहीं। जब यूनिट्स प्लेस को मल्टीप्लाई करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली 4 आ जाएगा, क्योंकि इवन नंबर्स का मल्टीप्लाई हो रहा है। तो पहले ही 4 आ गया, इसका मतलब इधर कुछ भी आएगा, जो भी आएगा वो मिला करके तो एक even number ही तो आएगा ना। इसीलिए square of an even number is always even. और यहाँ पे ऑड का देख लेते हैं, यदि 1 का स्क्वायर करेंगे तो 1 ही आएगा, यदि हम 3 का स्क्वायर करेंगे तो 9 आएगा, जो कि 9 जो है odd number है, ये भी odd number है। यदि हम करेंगे 5 का स्क्वायर तो ये 25 आएगा और 25 is also an odd number. और यदि हम 7 का करते हैं तो 49 आएगा और this is also an odd number. वैसे ही हम बड़ा से बड़ा कोई भी नंबर ले लें जिसका odd number है, मान लीजिए 35 लेते हैं, 35 का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे ये odd number है तो odd number ही आएगा। जैसे कि हम मल्टीप्लाई करेंगे 35 में, 35 में ही, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये 5 है और यहाँ 5 है। यूनिट्स प्लेस पर यदि odd number आ गए तो मल्टीप्लाई करने पे odd number यूनिट्स प्लेस पर आएगा ही रिजल्टेंट में भी। मतलब यहाँ पे यदि हम 5 5 जो करेंगे तो 5 25 हो जाएगा, 2 बचेगा कैरी ओवर, और 5 3 जा 15, 5 3 जा 15, 15 15 30, 30 और 2 32 और 3 होगा कैरी ओवर, और 3 3 जा 9, 9 3 12। तो वो देखिए ये जो नंबर आया ये भी तो odd number है, क्योंकि एंड में क्या आ रहा है, 5 आ रहा है। तो इसीलिए किसी भी odd number का स्क्वायर करेंगे तो odd number ही आएगा, क्योंकि उस सभी नंबर्स के एंड प्लेस पर माने यूनिट्स प्लेस पर odd number ही रहता है। इसमें बहुत बड़ा नंबर ले लूँ, जैसे मान लीजिए 323 ले लूँ, तो यहाँ पर देखिए इसका स्क्वायर करेंगे तो 323 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मल्टीप्लाई जब करेंगे तो यूनिट्स प्लेस पर क्या है, 3 है और 3 है ना। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, 9 आएगा ना, ये बिल्कुल यहाँ पे 9 आ जाएगा, इधर चाहे कुछ भी आ जाए। तो 9 यदि लास्ट में आ रहा है इसका मतलब कि वो odd number ही होगा। तो एकदम ये जायज़, बहुत सिंपल, बहुत ही मतलब ये मतलब इजीली सीन प्रॉपर्टी है, it can be seen easily in the square of numbers. Okay, तो इसमें समझना कुछ ज़्यादा नहीं है, आप समझ चुके हैं इतने में। Okay, thank you so much for watching.